नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। कमाल का काम कर रही है महाराष्ट्र की uddhav thackeray सरकार और मुंबई पुलिस। देखिए अब अर्नब गोस्वामी के खिलाफ फेक टीआरपी स्कैम में एनएचआरसी का डंडा चला तो जल्दी से ध्यान भटकाने के लिए kangana ranaut की तरफ रुख कर लिया। कंगना और अर्नब दोनों से ही uddhav thackeray सरकार और मुंबई पुलिस को बेहद लगाव है। इतना लगाव है कि सोते जागते इन दोनों को कैसे किस केस में फंसाया जाए, बस इसी में दिमाग लगाते रहते हैं। अब देखिए अर्नब गोस्वामी की ही तरह महाराष्ट्र विधानसभा ने फिल्म स्टार kangana ranaut को भी विशेषाधिकार हनन का नोटिस थमा दिया है। शिवसेना के विधायक Pratap Sarnaik ने कंगना के खिलाफ विशेषाधिकार हनन का नोटिस भिजवाया है। सरनाइक जो आजकल ईडी की रडार पर हैं, 175 करोड़ के घोटाले में उनके इर्द गिर्द शिकंजा कसा जा रहा है। उन्होंने आरोप लगाया है कि कंगना ने उन पर झूठे आरोप लगाकर उनकी छवि खराब करने की कोशिश की है। इसीलिए उन्होंने विधानसभा अध्यक्ष से कंगना के खिलाफ विशेषाधिकार हनन का नोटिस देकर कार्रवाई करने की मांग की है। मजेदार तो यह है कि हाल ही में यह खबर सामने आई थी कि ईडी की छापेमारी में सरनाइक के घर से एक credit card मिला था जिसमें पता पाकिस्तान का था। इसी को लेकर कंगना ने 12 दिसंबर को Pratap Sarnaik का नाम लिए बिना एक ट्वीट किया था जिसमें लिखा था, जब मैंने कहा था कि मुंबई पीओके जैसा लग रहा है तब इन्होंने मेरा मुंह तोड़ने की धमकी दी थी। भारत के लोगों, उन्हें पहचानिए जो आपके लिए सब कुछ दाव पर लगा रहे हैं और जो आपका सब कुछ छीन रहे हैं। जिन पर आप भरोसा करते हैं वही आपका भविष्य तय करते हैं। भारत पाकिस्तान ना बन जाए, संभालो यारो। बस इसी ट्वीट से Pratap Sarnaik भड़क गए, क्योंकि पीओके को लेकर इससे पहले दोनों के बीच काफी जुबानी नोकझोंक हो चुकी है। अब कंगना को भी अर्नब गोस्वामी की तरह विशेषाधिकार हनन के नाम पर फंसाने की साजिश रची जा रही है। जबकि गौर करने वाली बात तो यह है कि अर्नब के मामले में सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि सरकारें इस तरह से सोशल मीडिया पर की गई टिप्पणियों के आधार पर अपने नागरिकों को परेशान करने से बचें। नागरिकों को परेशान करने के लिए सरकारों को विधायिका और कानून की आड़ लेकर नियमों के बेजा इस्तेमाल की इजाजत नहीं दी जा सकती। अब कंगना पर भी दबाव बनाया जाएगा कि वो विधानसभा में पेश होकर इस ट्वीट पर अपनी सफाई पेश करें। याद है ना, अर्नब को तो 10 मिनट में विधानसभा में हाजिर होने के लिए कहा गया था। खैर, आज विशेषाधिकार हनन का नोटिस और सोमवार को कंगना को फंसाने के लिए कितनी मेहनत से मुंबई पुलिस ने 4 साल पुराना ऋतिक रोशन वाला मामला फिर से ढूंढकर क्राइम ब्रांच को ट्रांसफर कर दिया।
धूल चाट रही फाइल को तलाशना भी तो बहुत बड़ी कला है। उस फाइल को ढूंढकर, झाड़ पोंछ कर साइबर सेल से अब क्राइम ब्रांच को सौंपा जाना कोई आम बात तो है नहीं। कहा तो ये जा रहा है कि ऋतिक रोशन ने ही इस केस को क्राइम ब्रांच में ट्रांसफर करवाया है। है ना मजेदार सी दलील? अरे ऋतिक भी तो उसी Bollywood जमात से आता है जो आजकल कंगना रनौत से डरी सहमी बैठी हुई है। कंगना ने जब ये कहा था कि Bollywood के 90% एक्टर नशे के आदी हैं, तब से Bollywood गैंग ने उन्हें टारगेट करना शुरू कर दिया था। कंगना रनौत ने रिपब्लिक टीवी पर अर्नब गोस्वामी को करीब तीन महीने पहले दिए एक इंटरव्यू में ड्रग्स और फिल्मी सितारों के कनेक्शन के बारे में बताते हुए कहा था कि उनका एक एक्स भी ड्रग्स का आदी था। इतना ही नहीं, उन्होंने बताया कि कैसे उनके घरों की पार्टियों में ड्रग्स पानी की तरह बहता था। कंगना रनौत ने खुलासा करते हुए कहा था कि उनका वो एक्स ड्रग्स के चलते ही अस्पताल में भर्ती भी हुआ था। इतना ही नहीं, कंगना ने तो ये भी कहा था कि उन्हें भी Bollywood की इन हाई प्रोफाइल ड्रग्स पार्टियों में तभी एंट्री मिली थी जब उनका उस एक्स के साथ अफेयर शुरू हुआ था। जाहिर है, नाम भले ही ना लिया हो कंगना ने अपने एक्स का, लेकिन दोनों के बीच के विवाद से हर कोई वाकिफ है। मामला 2013 से 2014 के बीच का है और ऋतिक रोशन ने 2016 में साइबर सेल में एफआईआर दर्ज करवाई थी, जिसमें ऋतिक ने आरोप लगाया था कि कंगना की ईमेल आईडी से उन्हें 100 से ज्यादा ईमेल भेजे गए थे। अब इसी मामले के जरिए कंगना को फंसाने की कोशिश के तहत ही साइबर सेल से इस मामले को मुंबई क्राइम ब्रांच में ट्रांसफर किया गया है। इस खबर के सामने आने के बाद कंगना ने फिर से ऋतिक पर निशाना साधा और Twitter पर उनकी क्लास भी लगा दी। कंगना ने Twitter पर लिखा, इसकी दुख भरी कहानी फिर से शुरू हो गई। हमारे ब्रेकअप और उसके तलाक को कई साल हो गए हैं, लेकिन वो आगे नहीं बढ़ना चाहता। किसी और महिला को डेट करने से इनकार कर रहा है। जब भी मैं अपने निजी जीवन में कुछ आशा कर हिम्मत जुटाती हूँ तो फिर से वो वही ड्रामा शुरू कर देता है। चलिए, वैसे इसे मुंबई पुलिस का कमाल ही तो कहेंगे। चार साल पुराने केस को उस क्राइम ब्रांच को सौंपा गया है जो एक हफ्ते में हजारों पन्नों की चार्जशीट तैयार करने की कुव्वत रखती है। याद है ना, अभी हाल ही में फेक टीआरपी स्कैम में भी तो अर्नब गोस्वामी के खिलाफ करीब डेढ़ हजार पन्नों की चार्जशीट इसी मुस्तैद मुंबई क्राइम ब्रांच ने ही तो तैयार की थी। इस केस की तो एफआईआर तक फेक थी। तो सोचिए, फेक एफआईआर पर अगर मुंबई क्राइम ब्रांच इतनी बड़ी चार्जशीट फाइल कर सकती है तो कंगना के मामले में तिल से कितना बड़ा पहाड़ खड़ा कर सकती है। अब सवाल टाइमिंग पर तो उठेगा ही। अगर ये केस इतना बड़ा और इतना संगीन आपराधिक प्रवृत्ति का था तो इसे अब क्राइम ब्रांच को सौंपने की बात चार साल बाद क्यों मुंबई पुलिस को याद आई? 2016 में एफआईआर दर्ज होने के बाद ही इस मामले को क्राइम ब्रांच को क्यों नहीं सौंपा गया था?
पहले ही कंगना को कई सारे कानूनी पचड़ों में uddhav thackeray सरकार उलझा चुकी है, पर वहां बात नहीं बन पाई तो अब ये एक पुराना मामला ढूंढकर फिर से उन्हें फंसाने की साजिश रच ली गई है। दरअसल uddhav thackeray और उनकी तीन टांग वाली सरकार कंगना इफेक्ट से बाहर निकल ही नहीं पा रही है। कंगना के दफ्तर और घर पर बुलडोजर चलाने के बाद बॉम्बे हाईकोर्ट से पड़ी फटकार भी इन सब चिकने घड़ों पर बेअसर ही रही है। कोर्ट ने कैसे संजय राउत की क्लास लगाई थी, कैसे uddhav thackeray सरकार को फटकारा था, ये सारी बातें ये इतनी जल्दी कैसे भूल गए। फेक टीआरपी स्कैम में रिपब्लिक टीवी के वाइस प्रेसिडेंट घनश्याम सिंह के साथ मारपिटाई के मामले में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने 24 घंटे पहले ही तो नोटिस जारी किया है। महाराष्ट्र के डीजीपी और आईजी सेल को ये नोटिस भेजा गया है। वैसे सवाल तो ये भी कि क्या गुनाह किया है बेचारी मुंबई पुलिस ने, जो घनश्याम सिंह टॉर्चर मामले में नोटिस उन्हें थमाए जा रहे हैं। बेचारी मुंबई पुलिस के आला अधिकारियों से लेकर छोटे से छोटा कांस्टेबल तक अपने आका को ही तो खुश करने में लगा हुआ है। वही तो कर रही है मुंबई पुलिस जो उनके मुख्यमंत्री uddhav thackeray जी चाहते हैं। वही तो कर रहा है मुंबई पुलिस का सारा अमला जो गृह मंत्री अनिल देशमुख चाहते हैं। बेचारी मुंबई पुलिस ने अर्नब गोस्वामी को फंसाने के लिए फेक टीआरपी स्कैम घड़ा तो किसके कहने पर यह सारा मामला तैयार किया? चार्जशीट में इतनी मुस्तैदी क्यों दिखाई? हंसा रिसर्च ग्रुप के सारे स्टाफ को इतना तंग क्यों किया? काहे उन्हें क्राइम ब्रांच के सचिन वाजे ने पूछताछ के नाम पर अपने दफ्तर के बाहर घंटों बैठा कर रखा? क्यों उन्हें धमकाया गया? झूठे मामलों में फंसाने की धमकी क्यों दी गई? और तो और घनश्याम सिंह को भी तो इसी मामले में अर्नब को फंसाने के लिए तरह-तरह की यातनाएं दी गई। सुबह सवेरे गिरफ्तारी, फिर कोर्ट में एक आतंकवादी की तरह पेशी, दो दिन की पुलिस कस्टडी में उनके साथ मारपिटाई की गई, मोटी बेल्ट से मारा गया, बाकायदा उस टॉर्चर रूम में पिटाई की गई जहां खूंखार आतंकवादियों अपराधियों को मारा पीटा जाता है। घनश्याम को ये सारी यातनाएं सिर्फ इसलिए दी गई ताकि वो किसी भी तरीके से अर्नब के खिलाफ कोई झूठा बयान दे दे और उसी बिना पर एक बार फिर मुंबई पुलिस अर्नब गोस्वामी को गिरफ्तार कर ले। लेकिन अब तो इस मामले में मुंबई क्राइम ब्रांच की पूरी टीम बेनकाब हो चुकी है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने दो-दो नोटिस पुलिस को ही भेजे हैं, लेकिन क्या नोटिस सिर्फ पुलिस के अधिकारियों को ही भेजे जाने चाहिए? ये पुलिस जिसके इशारे पर पिछले आठ महीने से नाच रही है, उन आकाओं की क्या इस मामले में कोई जवाबदेही नहीं बनती? किस लिए, किसके कहने पर अर्नब गोस्वामी और फिर फिल्म स्टार kangana ranaut को फंसाने की साजिश हो रही है? सही मायने में तो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री uddhav thackeray जी और उनकी सरकार में गृह मंत्री अनिल देशमुख को ये नोटिस भेजे जाने चाहिए थे। मुंबई पुलिस अर्नब के पीछे क्यों पड़ी हुई है, ये हकीकत सबको पता है।
डेढ़ साल पुराना अन्वय नायक आत्महत्या मामला भी तो महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनिल देशमुख के कहने पर ही खोला गया। इधर 28 नवंबर को अनिल देशमुख इस मामले में एक स्ट्रॉन्ग चार्जशीट लाने की बात करते हैं और उधर 4 दिसंबर को इस मामले की चार्जशीट अलीबाग की अदालत में पेश कर दी जाती है। वो भी करीब 2000 पन्नों की चार्जशीट तिरसठ गवाहों के साथ, जिनमें से कुछ के बयान तो मजिस्ट्रेट के सामने दर्ज होने की बात तक चार्जशीट में लिखी गई है। ऐसी मुस्तैदी को क्या कहा जाएगा? अगर महाराष्ट्र पुलिस सच में हर केस को इतनी मुस्तैदी से हैंडल करने लगे तब तो वो सच में स्कॉटलैंड यार्ड सरीखी पुलिस ना बन जाए। पर ये तो कठपुतली पुलिस है, तभी तो चार्जशीट पे चार्जशीट सिर्फ उन्हीं मामलों में दायर कर रही है जो रिपब्लिक टीवी और अर्नब गोस्वामी से जुड़े हुए हैं, जिनमें अर्नब को फंसाने का पूरा पूरा सामान हो। अर्नब के खिलाफ पूरे केसेस की फेहरिस्त को ही देख लीजिए, खुद ब खुद uddhav thackeray और अनिल देशमुख की बदले की भावना का पूरा खेल समझ में आ जाएगा। फिर चाहे वो सौ से ज्यादा एफआईआर का मसला हो, विशेषाधिकार हनन का मामला हो, फेक टीआरपी स्कैम हो, अन्वय नाइक आत्महत्या मामले में अर्नब की गिरफ्तारी का मसला हो, महिला कांस्टेबल से दुर्व्यवहार का मामला हो, सरकारी कामकाज में दखल देने की बात हो, रिपब्लिक के नोएडा दिल्ली के स्टाफ को 24 घंटे में मुंबई में पुलिस के सामने पेश होने का मामला हो, रिपब्लिक टीवी के रिपोर्टर से लेकर डिस्ट्रीब्यूशन हेड घनश्याम सिंह और सीईओ विकास खान चंदानी की गिरफ्तारी का मामला हो, इन सब मामलों में किसके कहने पर लगी पड़ी है मुंबई पुलिस, ये अब क्या बताने की जरूरत है? यही सारी कवायद kangana ranaut के मामले में भी दोहराई जा रही है। कंगना पर देशद्रोह का मामला दायर करना, उनके घर और दफ्तर पर बीएमसी का बुलडोजर चलवा देना, फिर संजय राउत का उन्हें अपमानित करना, भद्दी भाषा का इस्तेमाल करना, उन्हें Twitter पर भड़काऊ बातें लिखने के लिए पुलिस का सम्मन भेजना और अब चार साल पुराने केस को फिर से जिंदा करने की कवायद और सरनाईक के कहने पर विशेषाधिकार हनन का नोटिस भेजना। इस तरह से मुद्दा विहीन होकर, दिशा विहीन होकर बदलापुर बनी uddhav thackeray सरकार आखिर कब तक ये वाहियात खेल खेलती रहेगी? कब तक इस तीन टांग वाली जनता के बिना समर्थन से दौड़ती सरकार की बिना सिर पैर वाली बदले की कवायद को लोग बर्दाश्त करेंगे? कब तक महाराष्ट्र की पुलिस uddhav thackeray सरकार के हाथ की कठपुतली बनकर उनके इशारे पर नाचती रहेगी? आखिर कोई तो होगा जो इस खेल पर रोक लगा पाएगा। बॉम्बे हाईकोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक से फटकार खा चुकी uddhav thackeray सरकार पर असर तो कहीं से नजर ही नहीं आता। अरे कोई तो इन्हें रोक लो। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो कृपया इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। देखते रहिए Capital TV.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।